जब भी दाल फ्राई खाने का मन होता है या फिर इसकी बात होती है तो हमेशा ढाबा वाली दाल याद आती है, क्योंकि इसका स्वाद इतना अच्छा होता है कि बार बार वैसी ही दाल खाने का मन करता है। आज हम बिल्कुल ढाबा जैसी दाल घर पर ही बनाएँगे, वैसा ही इसका स्वाद होगा और वो भी बिना प्याज और लहसुन के। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इस दाल को बनाने के लिए हमें चने की दाल लेनी होगी। इस कप से मैंने भरकर चने की एक कप दाल ले ली है। इस दाल को अच्छे से धोकर साफ पानी में 25 से 30 मिनट के लिए भिगोकर छोड़ देंगे, जिससे कि ये दाल हमारी फूल जाएगी और हमें इसे कुक करने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा और जल्दी कुक हो जाएगी। आप देख सकते हैं इसको भिगोए 25 मिनट हो चुका है, दाल हमारी अच्छे से फूल चुकी है। ये चना और लौकी की दाल बना रहे हैं, इसलिए मुलायम लौकी को छीलकर इसके टुकड़े कर लेंगे। इसे आप आधा कटोरी या फिर एक कटोरी दाल में यूज़ कर सकते हैं। कुकर लेकर इसमें भीगी हुई दाल डाल देंगे। इसमें कटी हुई लौकी को डालेंगे। बढ़िया सा फ्लेवर और महक लाने के लिए इसमें एक तेज पत्ता और एक बड़ी इलायची को इसमें डालेंगे। आप चाहें तो इसको छील कर भी डाल सकते हैं। चार से पाँच लौंग डालेंगे और डेढ़ गिलास इसमें पानी डाल देते हैं। दाल जो है हमारी अच्छे से डूबनी चाहिए, इतना हमें पानी डालना है। ये हम दाल बना रहे हैं, इसलिए हम इसमें ज़्यादा मसाले यूज़ नहीं करेंगे। अब इसमें आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और इसमें स्वाद के अनुसार इसी समय नमक डाल देते हैं। अब कुकर में ढक्कन लगाना है। इससे पहले ढक्कन को इस तरह से उल्टा करके बीच में थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। इससे ये चिकना हो जाएगा और जब कुकर में सीटी आएगी तो दाल बाहर नहीं निकलेगी। इससे कुकर गंदा नहीं होगा। अब कुकर का ढक्कन लगाकर इसे बंद कर लेंगे और दो सीटी मीडियम फ्लेम पर आने देंगे। दाल हमारी पहले से भीगी हुई है, इसलिए इसमें ज़्यादा सीटी नहीं लगानी है, नहीं तो दाल ओवर कुक होकर घुट जाएगी। जब कुकर में दो सीटी आ जाए तब गैस को बंद कर देंगे और कुकर का प्रेशर अपने आप से निकलने देंगे। ये आप देख सकते हैं कि दाल हमारी पूरी तरह से बन चुकी है, बिल्कुल भी कच्ची नहीं है। आपको दबा कर दिखाते हैं। लौकी आप देख सकते हैं मुलायम हो चुकी है। अब इस दाल को देखिए, ये देखिए पूरी तरह से पक चुकी है। इस दाल में हमने जो तेज पत्ता और बड़ी इलायची डाली थी उसको हम निकाल देते हैं। इसको मैंने फ्लेवर के लिए डाला था, वो फ्लेवर इस दाल में आ चुका है। लौंग को इसी में रहने देते हैं। अब इसको फ्राई करेंगे। कढ़ाई में दो टेबलस्पून तेल को डालकर गरम करके चौथाई छोटी चम्मच हींग और आधा छोटी चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक डालकर दो मीडियम साइज़ के टमाटर छोटे छोटे टुकड़ों में करके डालेंगे। आधा छोटी चम्मच कश्मीरी मिर्च पाउडर डालकर इनको चलाकर टमाटर को सॉफ्ट करना है। कश्मीरी लाल मिर्च को इसमें कलर के लिए डालेंगे क्योंकि इसमें तीखापन तो होता नहीं है, पर इससे दाल में बहुत बढ़िया सा कलर आएगा। अगर आप इसमें प्याज डालना चाहते हैं तो प्याज को छोटा-छोटा काट कर अदरक के डालने के बाद इसमें आप प्याज को डालकर हल्का सा भून लें और फिर टमाटर डालकर सॉफ्ट कर लें। जब टमाटर नरम हो जाए तब इसमें आधा छोटी चम्मच कसूरी मेथी को डालें और मिक्स कर लें। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगा आपकी दाल में।
अब इसमें हम लौकी वाली दाल डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। दाल में जो हमने पानी डाला था बिल्कुल परफेक्ट था। अगर आपकी दाल गाढ़ी हो तो इसमें गर्म पानी करके डाल दें और मिक्स कर लें। इस दाल को अभी हमें चार से पाँच मिनट तक और पकाना है। आप हल्का सा चलाते हुए दाल को मैश कर लें, इससे दाल का टेक्सचर काफ़ी अच्छा हो जाएगा। दाल और पानी अलग-अलग नहीं लगेगा। आपकी दाल इतनी गाढ़ी नहीं होनी चाहिए कि हल्की सी ठंडी होने पर दाल जम जाए।
ये रेसिपी अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए।
दाल को पकते हुए चार से पाँच मिनट हो चुका है। लगभग दाल हमारी तैयार है। गैस को बंद कर देंगे। अब इसका तड़का तैयार करते हैं। तड़का पैन को गैस पर रखकर चार से पाँच टेबल स्पून देसी घी डालकर चौथाई छोटी चम्मच हींग, आधा छोटी चम्मच ज़ीरा, आधा छोटी चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक डालना है, आधा छोटी चम्मच कसूरी मेथी और दो हरी मिर्च को इसमें डालेंगे और दो साबुत लाल मिर्च को डालकर इस तड़के को चम्मच से चलाकर अच्छे से भून लेंगे। ढाबे वाले तेज आंच पर तड़का तैयार करते हैं, आप भी फ्लेम को तेज कर सकते हैं। तड़का तैयार है। इस तड़के को हम दाल में डाल देंगे। आप इस दाल को दो मिनट के लिए ढककर छोड़ सकते हैं, जिससे कि इसकी स्मेल बाहर नहीं जाएगी। बारीक कटी हुई हरी धनिया डालकर इस दाल को मिक्स कर लेंगे। ये हमारी ढाबे वाली दाल तैयार है। इस ढाबा जैसे स्वाद वाली दाल के साथ आपको किसी भी सब्जी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसमें आप ऊपर से थोड़ा सा बटर या फिर देसी घी डालकर खाएंगे तो इसका स्वाद और भी आपको खाने में अच्छा लगेगा। इसमें दाल का पूरा स्वाद मिलेगा क्योंकि इस दाल में हमने ज़्यादा मसालों को इस्तेमाल नहीं किया है। आप भी इस लौकी चने की दाल को ढाबा स्टाइल में बनाकर ज़रूर खाइए, आपको इसका स्वाद काफ़ी अच्छा लगेगा।